आपका स्वागत है Pine Oak Paradise Bhowali में, Nainital के Bhowali में स्थित ये सोसाइटी। और आज हम दिखाने वाले हैं आपको two B H K apartment. Two B H K जिसका साइज है 1250 SqFt, 1250। और ये आपको हम दिखा रहे हैं टॉप फ्लोर। ये बिल्डिंग है G+3, तो थर्ड फ्लोर का ये फ्लैट 1250 SqFt, ड्राइंग रूम, इसमें एक सोफा सेट एक्स्ट्रा रखा हुआ है। इसकी छत वुडन, एक हिली कॉटेज का लुक देते हुए। ड्राइंग रूम से एक्सेस है बाहर बालकनी में। काफी बड़े साइज का ड्राइंग रूम और ऊपर से जो ये छत हुए लकड़ी की जैसे पहाड़ों पर बनती है, उससे इसका आकर्षण और भी बढ़ जाता है। ये बालकनी जहां से हमें जंगल का व्यू मिल रहा है और बालकनी में भी आप देखेंगे कि इसके पिलर्स और इसकी छत लकड़ी की है, जो इसका खूबसूरत लुक पैदा करती है। बालकनी में ड्राइंग रूम से भी एक्सेस है और किचन के सामने जो फोयर है वहां से भी एक्सेस है। ये हमारा बेडरूम जिसके साथ अटैच टॉयलेट, उसकी एंट्री गेस्ट के लिए भी है और रूम से भी उसको एंट्री मिलती है। इस कमरे की खूबसूरती में चार चांद लगाती हुई ये छत जो लकड़ी की बनी हुई है। वार्डरोब, वे विंडो, वे विंडो से भी जंगल का व्यू मिलता है और इसका बहुत सी तरह से यूज होता है। न्यूज़पेपर पढ़ना, चाय पीना, गपशप करना बैठ के इस पे। अटैच टॉयलेट जिसमें आपको ड्राइंग रूम से भी एक्सेस मिलती है। किचन, चिमनी के लिए प्रोविजन और किचन से क्या खूबसूरत नज़ारा मिलता है हमें Bhowali शहर का, उसकी वैली का और पहाड़ों का। इसके साथ जुड़ा हुआ मास्टर बेडरूम, इसमें भी वही छत लकड़ी की, काफी स्पेसियस बाथरूम।
और इसके साथ एक बालकनी जुड़ी हुई है। ये बालकनी काफी बड़े साइज की है। जो पहली बालकनी देखी थी ये बालकनी उससे बड़ी है। जो पहले बालकनी दिखाई थी वहां डेढ़ से दो घंटे सुबह धूप आती है और इस बालकनी में तीन चार घंटे शाम को धूप आती है। लगभग यहाँ जब सन आ जाता है डेढ़ बजे, तब से सूरज डूबने तक यहाँ धूप आती है बालकनी में। और ये बालकनी का व्यू जो लकड़ी की छत से बहुत ही खूबसूरत लगता है। इस फ्लोर की ऊंचाई अच्छी होने की वजह से हम सभी मकानों को ओवरव्यू करते हुए वैली का मजा लेते हैं। ये पार्क भी यहाँ से दिख रहा है, जो कॉमन एरिया के बच्चों के खेलने की जगह है वो भी हमें यहाँ से विजिबल होती है। और बगल में पहाड़, सामने पहाड़, उसका नज़ारा आप अच्छे से देख पा रहे हैं। और ये सब कुछ आपको मिल रहा है 1250 स्क्वायर फीट के 2BHK flat में, जो टॉप फ्लोर पर है। टॉप फ्लोर होने की वजह से जो रूफ है वो लकड़ी की है, जिसके ऊपर टिन होती है, जिसका लॉजिक ये है कि ऊपर की ठंड नीचे ना आ पाए, इसलिए लकड़ी का यूज किया जाता था। ये ट्रेडिशनली इसी तरह से घर बनते थे पहाड़ों में। और टिन इसलिए होती थी स्लोप में ताकि अगर बर्फ गिरे तो दो तीन दिन में वो धीरे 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 गल के पिघल जाए और पानी उसका बह जाए। अब हम आपको घर से बाहर ले आए हैं और छत पर ले चलते हैं जो इसके साथ जुड़ी हुई है। और सामान्यतः यही देखा गया है कि जो लोग टॉप फ्लोर में रहते हैं वो लोग सबसे ज्यादा छत का यूज कर पाते हैं। ये छत का नज़ारा सचमुच लिटरली ये पहाड़ की गोद में बसा हुआ एक सोसाइटी, जिसमें एक प्यारा सा घर 2BHK। और ये जो आप जंगल देख रहे हैं बगल में, ये रिजर्व फॉरेस्ट है, ऐसा ही रहना है। ये सैनिक स्कूल घोड़ाखाल की जमीन है, यहाँ कभी कोई कंस्ट्रक्शन नहीं होना है। तो ये हरियाली, ये खूबसूरती, ये प्रकृति से नज़दीकी जिंदगी भर हमारे साथ रहने वाली है। और छत में ये जो हिस्सा देख रहे हैं, ये आमतौर पे जो हिस्सा किचन और वॉशरूम के ऊपर आ रहा है, उस हिस्से से ये छत बनी हुई है गैलरी के ऊपर।
बाकी सारी टीन से ढकी हुई छत है जिसके नीचे लकड़ी लगी हुई है। तो इस छत का आराम यह है कि धूप सेकना है, कपड़े सुखाने उनमें काम करता है। और आपसे अनुरोध है कि जब भी आप यहाँ आए पहाड़ों पे, कभी भी चिड़ियों को और जानवरों को तंग ना करें। आपको हमारा चैनल अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें, ताकि हम आपको और अच्छे अच्छे इसी तरह से वीडियोस देते रहें।